Hello everyone, welcome back to channel PCMB digital Gurukul, experience the holistic learning. तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं क्लास 9th English की वर्कशीट की if I were you. तो बेसिकली मैं आपको इसकी पहले मोटा मोटी स्टोरी समझा देता हूँ कि स्टोरी क्या है कि जेरार्ड एक व्यक्ति है जो थिएटर के लोगों को प्ले करता है कभी कभी थिएटर में और उनको कुछ सामान बेचता है, जैसे नकली दाढ़ी मूछ। उसके घर में उसका जो रहने का स्टाइल है उसकी वजह से एक इंट्रूडर घुसपैठिया घुसा है, क्योंकि वो थोड़ा कम लोगों से मिलता था तो घुसपैठिया को लगा इस घर में अगर छुपूंगा तो मुझे कोई नहीं पकड़ पाएगा, क्योंकि घुसपैठिया कुछ गलत काम करके आया था। लेकिन जेरार्ड ने किस तरीके से अपने आप को अपने प्रोफेशन से बचाया और पकड़वा दिया या पकड़ लिया किसको, इंट्रूडर को, इसी बेस पर ये सारी हमारी कहानी जो है वो बेस्ड है दोस्तों। तो अब हम इस कहानी के को करते हैं और हम समझते हैं कि क्या-क्या बातचीत उन दोनों के बीच में बेसिकली हुई थी। तो भाई क्या बातचीत हुई थी, देखिए दोनों के बीच में बातचीत हुई कि इंट्रूडर ने कहा यह क्या है जो तुम्हारे पास बैग है, जिस बैग में आपने सामान ले रखा है। तो जिरार्ड ने कहा कि आपके लिए सरप्राइज है, मैंने कहा था ना बात करते ही उनसे बात हुई आपस में। जिरार्ड ने बिल्कुल टेंशन नहीं ली, जैसी वो अंदर आया उसने कैजुअली बात की। उसने कहा था कि देखो मैंने कहा था, I said you would not kill me. Gerard ने क्या कहा कि देखो मैंने तो आपको पहले ही कहा था कि आप मुझे नहीं मारेंगे, आपको क्या लगा, why do you think I am here today, आपको क्यों लगा कि मैं आज यहाँ हूँ और कल फिर मैं यहाँ से गॉन तुम्हारे चला जाऊंगा, आपको ऐसा क्यों लगा। नेवर सी ट्रेड्स पीपल, क्या तुमने मेरे आसपास कभी ट्रेड्स या जो बेचने वाले लोग आते हैं उनको देखा है? नहीं देखा ना, बहुत ही कम आते हैं वो, क्योंकि वो मुझसे क्या करते हैं, डरते हैं सबके सब। यू से माई हैबिट्स, आप कहते हो आपकी हैबिट मुझे सूट करेगी क्योंकि मुझसे ज़्यादा लोग मिलते नहीं हैं, मैं कहीं जाता नहीं हूँ, तो आप मेरी आइडेंटिटी लेकर छुप सकते हैं, तो कोई आपको ज़्यादा ढूंढेगा नहीं। अगर आपको ऐसा लगता है तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप क्या हैं, आप बेवकूफ़ हैं, you are a crook, you are a crook. तो क्या बोला होगा उनको, यू आर ए क्रुक, ठीक है। Do you think I am a Sunday school teacher, तुम्हें क्या लगता है कि मैं किसी स्कूल में पढ़ाने वाला अध्यापक हूँ क्या? बिल्कुल ऐसा नहीं है, मैं किसी स्कूल में पढ़ाने वाला अध्यापक नहीं हूँ। तुम्हारा गेम तो खत्म हो गया है, तुम क्या मुझे मारोगे, मैं भी तुम्हें मार सकता हूँ। Things went wrong with me, तो क्या कहा जेरार्ड ने, कहा कि भाई मेरे साथ चीज़ें जो हैं वो ख़राब हुई थी जिसकी वजह से मैं ऐसा बन गया हूँ। Things went wrong with me. I said it with bullets, और मैंने उसको ठीक किया कैसे, गोली चलाकर, और मैं वहां से भाग भी आया। अनफॉर्चुनेटली उन्होंने मेरा कोई एक आदमी पकड़ लिया और उस व्यक्ति ने कुछ चीज़ें, कुछ कागजात जला देने चाहिए थे, लेकिन उसने वह कागजात नहीं जलाए, इस वजह से मैं पकड़ा गया। आज रात को मैं ट्रबल एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, मुझे लग रहा है शायद आज मुझे पुलिस घेर ले, इसलिए मैंने अपने बैग ऑलरेडी क्या कर रखे हैं, पैक कर रखे हैं और मैं जाना चाह रहा हूँ।
इंट्रूडर ने कहा अच्छा ये बैग, ये गन, ये सब तुम्हारी है, ये सब क्या है? तो जिरार्ड ने कहा ये जो डिस्गाइज आउटफिट आपको नजर आ रहा है, अलग अलग आउटफिट, नकली आउटफिट नजर आ रहा है, फाउल्स मस्टेक, क्या तुम्हें देख के नहीं लग रहा कि मैं अपना हुलिया बदल के भाग जाऊंगा? क्या तुम्हें अब मुझ पर यकीन है? तो ये हो गया हमारा पैराग्राफ दोस्तों। अब हम इसके बेस पर करते हैं सवाल। तो देखिए पहला सवाल क्या है? पहला सवाल है कि इंट्रूडर ने कहा it's a bag all right and this is a gun all right, साथ में what's all this question mark लगा दिया। After Gerard shares his story and plan, what does his reaction tells about this state of mind? कि जो ये इंट्रूडर का रिएक्शन आया है, क्या रिएक्शन आया है भाई कि ये सब क्या है, व्हाट्स ऑल दिस, इससे आपको क्या लग रहा है कि इंट्रूडर उस पर बिलीव कर रहा है नहीं कर रहा है? लग रहा है इंट्रूडर को शक हो रहा है कि उस पर यकीन तो वो कर रहा है लेकिन अभी भी उस पर से शक है। तो यहाँ पर सही आंसर होगा second, he start believing Gerard but still suspect that Gerard may be lying and asking more questions. Question number second, answer इसका सेकंड होगा। दूसरा सवाल देखिए, choose the option that list the statement that are not true according to the given extract. The intruder was a crook, बिल्कुल सही बात है, ये तो ट्रू है तो ये तो हम चूज नहीं करेंगे क्योंकि ये क्या है, सही बात है, तो सही को मैं ट्रू लिख देता हूं दोस्तों। दूसरी स्टेटमेंट क्या है, the intruder did not want to kill Gerard, ये तो बात फॉल्स है या नॉट ट्रू है क्योंकि वो तो मारना चाह रहा था। तीसरी स्टेटमेंट है Gerard give the intruder a surprise by telling about his plan, ठीक है, ये भी ट्रू बात है, उसने अपना प्लान बताया कि मैं भी भागना चाह रहा हूँ, तो इंट्रूडर क्या होगा, सरप्राइज होगा कि हम तो दोनों ही भागना चाह रहे हैं। तो ये जो तीसरी स्टेटमेंट है ये क्या दोस्तों, ट्रू है। चौथी स्टेटमेंट है Gerard packed bag and the gun made the intruder suspect him. Gerard के पैक्ड बैग और गन ने इंट्रूडर को सस्पेक्ट, सस्पेंशन में डाला या धोखे में डाला कि ये भी शायद क्रिमिनल ही है। तो ये स्टेटमेंट क्या है, ठीक है, नॉट ट्रू, क्योंकि इसमें लिखा पैक्ड द बैग जबकि उसका बैग ऑलरेडी पैक था और जो गन था उससे उसको सस्पेक्ट बना वो। Gerard and intruder had the, तो इसमें आप देखेंगे टू और फोर अब तक हमारी नॉट ट्रू है। Gerard and intruder had the common habit of keeping a gun and disguising their appearances and Gerard was a clever. तो जिरार्ड क्लेवर तो था लेकिन गन रखने की आदत जिरार्ड को नहीं थी। तो यहां पर हम देखेंगे कि जो हमारी छठी स्टेटमेंट है वो तो ट्रू है और जो पांचवी स्टेटमेंट है वो नॉट ट्रू। तो दो चार पांच नॉट ट्रू है, तो इसका जवाब है तीसरा। Choose the characteristic that is not related to a Sunday school teacher. तो देखो स्कूल टीचर हम्बल भी होता है, डिसऑनेस्ट नहीं होता, ऑनेस्ट होता और करप्ट तो नहीं होता। तो सेकंड आंसर इसका होगा, second answer. Let's read the next paragraph दोस्तों। नेक्स्ट पैराग्राफ है जो कि प्ले से लिया गया है, if I were you by Douglas James, कि एक प्ले राइट है जिसमें जिरार्ड किलर से बचता है विद हिज क्लेवरनेस। कैसे बचता है वो मैंने आपको पूरी स्टोरी पहले ही समझा दी थी कि कैसे बचता है।
अपनी चालाकी से, क्लेवरनेस से। Girard encounter an intruder when is ready to leave for a rehearsal. वो जब रिहर्सल करने जाने वाला था तो एक इंट्रूडर उसके घर में घुस आता है। Girard manages to convince the intruder. Girard जो है इंट्रूडर को कन्विंस कर लेता है उसको ना मारे, कैसे बताकर कि मैं भी क्रिमिनल हूँ। Intruder was planning to assume Girard's identity as the police. ठीक है, इंट्रूडर सोच रहा था कि मैं उसकी आइडेंटिटी ले लूंगा और फिर मैं जिरार्ड बन जाऊंगा तो मुझे पुलिस नहीं पकड़ेगी। Girard not only successfully, Girard ने अपनी ज़िंदगी तो बताई बताई, बट इंट्रूडर को भी कैच कर लिया और एक नया उसको मिल गया प्लॉट, नई बात मिल गई कि मैं नकली कहानी में कैसे प्ले करूंगा। अब हम कुछ सवालों के जवाब जान लेते हैं दोस्तों, यहाँ पर बड़े ज़रूरी सवाल हैं ये सारे के सारे। जैसे देखिए सवाल है व्हाट वाज जिरार्ड प्रोफेशन, आप क्या कह सकते हैं? तो भाई चौथा सवाल है, ये सारे सवाल आपके पास हैं ही, तो मैं पहले सवाल पढ़ देता हूँ फिर सबके वन बाय वन आंसर बता दूंगा। तो जिरार्ड का प्रोफेशन क्या है, आप कैसे कह सकते हैं? उसके बाद इंट्रूडर जो ब्रेक किया जिरार्ड के हाउस में, क्यों ब्रेक किया? जिरार्ड ने क्या बिहेव किया जब उसने इंट्रूडर को देखा कि गन है उसके पास? उसने कहा कि I want to know few things, तो क्या इन्फॉर्मेशन इंट्रूडर चाहता था जिरार्ड से? इंट्रूडर ने जिरार्ड को क्यों चूज किया उसकी जगह आइडेंटिटी लेने के लिए? करेक्टर कंपेयर करें इंट्रूडर और जिरार्ड का, नौवां क्वेश्चन। और दसवां है जो बैग पैक कर रहा था उसको, उसको उससे उसको क्या मदद मिली। तो आइए दोस्तों अब हम इन सब सवालों के वन बाय वन करके जवाब जानते हैं। तो भाई चौथा सवाल जो था कि जिरार्ड प्रोफेशन से क्या था और आप क्या से कह सकते हैं कि उसका प्रोफेशन क्या है, तो उसका जवाब क्या है दोस्तों? Girard was a playwright by profession. I can say so because of the word said by Girard. जैसे जिरार्ड ने शब्द कहे, क्या शब्द कहे? फॉल्स माउस्टैक है उसके पास, डिस्गाइज आउटफिट है और वो नेक्स्ट प्ले के लिए जा भी रहा है, तो उससे मुझे ये बात पता चली। पांचवा सवाल जो था कि इंट्रूडर जो है वो उसने क्यों जिरार्ड के घर में घुसपैठ की, ये हमारे पास सवाल था कि why did the intruder break into Girard house. तो इंट्रूडर जिरार्ड हाउस में इसलिए घुसा क्योंकि वो जिरार्ड को मारना चाहता था और उसकी आइडेंटिटी लेना चाहता था। छठा सवाल है जिरार्ड केप्ट हिज जिरार्ड, छठा सवाल है how did Girard behave on seeing intruder with a gun in his cottage, कि जब उसके घर में वो घुसा गन लेकर तो क्या सोचा जिरार्ड ने, कैसे बिहेव किया। तो भाई जिरार्ड ने अपना कूल बनाए रखा, एब्सोल्युटली काम रहा जैसे उसने when he saw the intruder entering his cottage with gun, he was not in panic, ना वो चिंता में था ना टेंशन में, he talked to him casually. ये हो गया इसका जवाब। इसके बाद सातवां सवाल था I wanted to know few things, what information did intruder want from Girard, कि इंट्रूडर जिरार्ड से क्या इन्फॉर्मेशन चाहता है जब वो ये कह रहा है कि I wanted to know few things, क्योंकि उसको उसको आइडेंटिटी लेनी थी। तो क्या सवाल थे भाई?
तो सवाल थे, the intruder wanted personal details, जैसे कि जिरार्ड अकेले रहता है नहीं रहता, उसका नाम क्या है क्रिश्चियन में, he had a car whether people visit him और नॉट, उसके पास कार है या नहीं, लोग उससे मिलते हैं या नहीं। All this information was necessary for plan execution of intruder to dodge the police, जिससे वो पुलिस को डॉज कर पाए, जिरार्ड को मार दे और उसकी आइडेंटिटी ले ले। अगला सवाल अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो हमारे पास अगला सवाल है, Why did intruder choose Gerard? Gerard को ही क्यों इंट्रूडर ने चूज किया उसकी आइडेंटिटी लेने के लिए? तो सवाल का आंसर बहुत सीधा है, intruder wanted to take the Gerard identity क्योंकि वो जिरार्ड जैसा लगता था, वो मर्डरर था, अगर वो ऐसा कर लेगा तो he will be free to go places और वो सब कुछ कर सकता है। If it takes the identity he can eat well, sleep well और उसे कॉप्स देखते ही भागना नहीं पड़ेगा। He will not, he will be, he will be able to take rest and he will not run at the sight of cop. अब बात करते हैं हम नौवें सवाल की दोस्तों। नौवां सवाल था कि करेक्टर कंपेयर कीजिए जिरार्ड और इंट्रूडर का। तो क्या करेक्टर है, देखिए हम जानते ही हैं कि जिरार्ड शांत था, उसने क्लेवरनेस दिखाई और इंट्रूडर ओवर कॉन्फिडेंट था, थोड़ा सा ईगोइस्ट था। तो देखिए क्या जवाब है, Comparing the characters of intruder and Gerard, we can say that intruder is boastful and irritable egoist and he is very overconfident and he thinks he is very smart. सही बात है। While on other hand, Gerard is pleasant, cool-headed and very intelligent person. वो बहुत ही इंटेलिजेंट आदमी है। He is modest and humble. वो मॉडेस्ट भी है और हम्बल भी है। And he is able to outwit the intruder. वो इंट्रूडर को हरा पाया because he is much smarter and more intelligent, क्योंकि वो बहुत स्मार्ट और बहुत इंटेलिजेंट था। टेंथ सवाल है, अब देखिए आपके पास टेंथ क्वेश्चन क्या है। हमारे पास टेंथ क्वेश्चन है कि भाई जो ये जिरार्ड बैग पैक कर रहा था, why was Gerard packing a bag at the beginning of play, how did it help him to outwit the intruder. तो जिरार्ड बैग पैक कर रहा था क्योंकि उसको रिहर्सल के लिए जाना था, लेकिन उसी को उसने बहाना बनाया और एक स्टोरी बनाई कि वो क्रिमिनल है, जिसकी वजह से वो बच गया। कैसे बचा? Gerard was packing the bag in the beginning of the story to deliver some props to the theatre company for play when the intruder broke into his house and threatened to kill him. He connected the story that is also a criminal by showing the intruder his outfit, cloth and false moustache. ये बात जो मैं आपको पहले बता चुका हूँ, सेम बात यहाँ लिखी गई है। विद दिस इन्फॉर्मेशन उसने इंट्रूडर को ही कन्विंस द इंट्रूडर कन्विंस किया। इंट्रूडर ने एग्री किया कि वो जिरार्ड के साथ भागने के लिए तैयार है। फिर जिरार्ड ने उसको इशारा किया कि अगर वो इस डोर से जाएंगे, if you walk this door, तो डायरेक्टली कहाँ खुल जाएंगे, गैराज में खुल जाएंगे। Intruder fall in the trap, intruder trap में आ गया और जैसे ही वो अंदर गया जिरार्ड ने क्लोज कर दिया बाहर से दरवाजा। This way he is able to outwit the intruder और ये प्लेस से उसको मदद मिली। तो भाई ये है हमारी वर्कशीट नंबर दोस्तों 65 English की क्लास नाइन्थ की डेट 15 December. वीडियो आपको अच्छी लगी हो और आंसर्स अच्छे लगे हों तो बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you so much for watching the video. मिलते हैं जल्दी दूसरी वीडियो के साथ।